दोस्तों OLA s1 pro का रेंज टेस्ट होने वाला है आज। अभी ये चार्ज हो रही है। फुल चार्ज होने में साढ़े छः घंटे का टाइम लगाती है। अभी 87 परसेंट चार्ज है। जैसे ही हंड्रेड परसेंट चार्ज होगी, मैं इसको निकाल के रेंज टेस्ट के लिए निकल जाऊँगा। साढ़े छः घंटे के लंबे इंतजार के बाद ये हंड्रेड परसेंट हो चुकी है और इको मोड में वन किलोमीटर, नॉर्मल मोड में one thirty five kilometre, sport mode में one hundred eighteen kilometre, hyper mode में 94 किलोमीटर की रेंज शो हो रही है। मैं इसका नॉर्मल मोड में रेंज टेस्ट करने वाला हूँ एक राइडर के साथ, मतलब मेरे साथ एक बंदा और रहेगा। जब मैंने राइड स्टार्ट करी तो इसकी एवरेज स्पीड 50 टू 55 किलोमीटर रखी। जब इसकी बैटरी 50 परसेंट डिस्चार्ज हो चुकी थी तो मैंने स्पीड कम करके 40 टू 45 रखी। मैं गया था जब धूप निकल रही थी और मैं रिटर्न आया जब काफ़ी ज़्यादा बारिश हो गई, तो ये थोड़ी सी गीली हो गई थी और मुझे 109 किलोमीटर की रेंज मिली है। अभी चार परसेंट बैटरी है और एक किलोमीटर और शो हो रहा है। इसके लास्ट ट्वेंटी किलोमीटर में सब कुछ अनप्रिडिक्टेबल है, क्योंकि मुझे मीटर पे तेईस किलोमीटर की रेंज शो हो रही थी, बट ये चली मुश्किल से छः से सात किलोमीटर। बैटरी लो होने पे ये ऑटोमेटिकली इको मोड पे आ जाती है, तो मुझे लग रहा था कि ये यार तेईस किलोमीटर चल सकती है, बट इसने एक सौ।